Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे AMPICILLIN CAPSULES के बारे में। तो हम सीखेंगे ये कैप्सूल्स के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशन के अंदर AMPICILLIN के कैप्सूल्स यूज़ किए जाते हैं। साथ ही जानेंगे उसके डेली DOSE के बारे में, सीखेंगे उसके SIDE EFFECTS के बारे में, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में। The expert lecture by Amar sir, Assistant Professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, अपडेटेड रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आप Android यूज़र है तो Android app डाउनलोड करें iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, और सीखे disease and medicine related course PharmaRocks के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अब आप सीख सकते हैं अलग-अलग मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, contraindication and warnings के बारे में, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो डाउनलोड करिए PharmaRocks और एक्सेस करिए मेडिसिन रिलेटेड कोर्स। तो अब समझते हैं AMPICILLIN के कैप्सूल्स के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन ऐसे क्लास का मेडिकेशन हम कहेंगे कि जो एंटीबायोटिक्स की कैटेगरी में आते हैं, और ये जो है वो Aminopenicillin antibiotic ड्रग है कि जो पेनिसिलिन क्लास के जो अलग-अलग एंटीबायोटिक्स होते हैं तो उसमें से ये एमिनोपेनिसिलिन क्लास का एंटीबायोटिक है, और इसको हम बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक भी कहते हैं कि जो काफ़ी पॉपुलर है बीटा लैक्टम्स। तो AMPICILLIN जो है वो बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक है, और ये जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहता है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो लाल लकीर देख रहे हैं रेड लाइन, तो उसका मतलब होता है कि ये मेडिकेशन जो है वो आर एक्स ओनली है कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। बेसिक यूज समझे तो ये मेडिकेशन जो है वो एंटीबैक्टीरियल है, इसलिए बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए AMPICILLIN जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसके बेसिक यूज़ समझे तो एक तो समझो कि आपको मिडल ईयर के अंदर इन्फेक्शन होता है तो उसके लिए AMPICILLIN के जो कैप्सूल्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। सेकंड, अगर टूथ इन्फेक्शन होता है कि अब अगर आप समझो कि बैक्टीरिया के कारण हमारे दांतों के अंदर जो है वो इन्फेक्शन होता है, और स्पेशली उनके कारण क्या होता है कि पेन वगैरह होता है कि जो मसूड़े होते हैं वहाँ पे सूजन देखने को मिल जाती है, दर्द होता है काफ़ी, और उसका प्राइमरी रीज़न होता है कि जब हमारे दांतों के अंदर कैविटीज़ वगैरह पड़ जाती है और वो कैविटीज़ के अंदर जब बैक्टीरिया की ग्रोथ होती है और वो बैक्टीरिया की ग्रोथ समझो कि नीचे तक पहुंचती है कि जहाँ पे हमारे टीथ के रूट होते हैं, तो उस वक्त ये इन्फेक्शन जो है वो और ज़्यादा फैलता है और जो पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस करता है कि जो दांतों में दर्द होता है काफ़ी, वहाँ पे पस फॉर्मेशन कई बार हो जाता है और काफ़ी सीवियर पेन भी होता है कई बार कि जिसको हम कहते हैं टूथ इन्फेक्शन। तो टूथ इन्फेक्शन के अंदर जो एनाल्जेसिक मेडिकेशंस होती है, पेन किलर्स होते हैं, उनके साथ एंटीबायोटिक के तौर पे AMPICILLIN के जो है वो कैप्सूल्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं।
आगे समझे तो जो न्यूमोनिया की कंडीशन कि जिसको हम कहते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का एक इन्फेक्शन कि जहाँ पे हमारे लंग्स जो है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं, तो न्यूमोनिया में भी ये प्रिस्क्राइब की जाती है। स्किन रिलेटेड इन्फेक्शन में भी AMPICILLIN यूज़ की जाती है कि अगर आपको बैक्टीरियाज के कारण स्किन इन्फेक्शन हुआ है तो भी ये यूज़फुल है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस जब होता है कि जो यूटीआई जो हम कहते हैं, तो यूटीआई में भी AMPICILLIN कई बार प्रिस्क्राइब की जाती है। टाइफॉइड फीवर की जो कंडीशन होती है कि साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण होने वाला जो टाइफॉइड फीवर है तो उसके लिए भी AMPICILLIN जो है वो इफ़ेक्टिव साबित होती है। फिर जो नज़ल साइनसेस की कंडीशन या फिर जो स्ट्रेप थ्रोट की, यहाँ पे ये डायग्राम के अंदर आप देख रहे हैं स्ट्रेप थ्रोट की कंडीशन के गले में खारास होना, वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण सोरनेस जो हो जाती है, तो ये सब इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए AMPICILLIN के जो कैप्सूल्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। तो उसके अलग अलग स्ट्रेंथ हम देखें तो AMPICILLIN खासकर दो स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। एक है उसका 250 मिलीग्राम का कैप्सूल की, यहाँ पे आप देखो कि कैम्पेसिलिन करके यहाँ पे हम एक ब्रांड देख रहे हैं कि जो कैडिला फार्मास्यूटिकल की प्रोडक्ट है, तो कैडिला फार्मास्यूटिकल का ये कैम्पेसिलिन है। तो इसकी स्ट्रेंथ आप देखो कि एज पर आईपी 250 मिलीग्राम का ये कैप्सूल है और ये भी है आर एक्स ओनली, मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस, और इंडियन फार्माकोपिया के जो मोनोग्राफ्स होते हैं आईपी जिसको हम कहते हैं, उसके अकॉर्डिंग टू ये जो है वो बनाया गया है 250 मिलीग्राम का कैप्सूल। और सेकंड देखें तो कैम्पेसिलिन 500 मिलीग्राम में भी अवेलेबल है कि सेम कैडिला ही उसका सेम ब्रांड नेम के साथ कैम्पेसिलिन का ये 500 मिलीग्राम का जो कैप्सूल जो है वो डिज़ाइन करते हैं। ऐसे बहुत सारे फार्मा कंपनीज 500 मिलीग्राम के भी ये कैप्सूल्स डिज़ाइन करते हैं AMPICILLIN के, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं AMPICILLIN और ये उसके 500 मिलीग्राम के कैप्सूल्स। तो अब समझते हैं उसकी मैकेनिज्म के कौन से मैकेनिज्म से ये मेडिकेशन काम करती है। तो ये एक पेनिसिलिन क्लास का मेडिकेशन है। तो तो जो पेनिसिलिन्स होते हैं उनकी एक कॉमन मैकेनिज्म होती है कि वो क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं सेल वॉल सिंथेसिस का। कि यहाँ पे आप देखो एग्जांपल्स भी दिए हैं कि ये वाला जो है वो बैक्टीरिया है और वो बैक्टीरिया की यहाँ पे जो आप दिख रहे हैं कि ये है उसकी सेल वॉल की जो सेल होता है उसके आसपास रही जो वॉल, मतलब कि उसकी सेल वॉल, तो ये सेल वॉल की जो सिंथेसिस होती है उसको जो है वो इनहिबिट करता है ये मेडिकेशन की, चाहे AMPICILLIN है या फिर एमोक्सिसिलिन है, जितने भी पेनिसिलिन क्लास के एंटीबायोटिक है या फिर बेसिट्रासिन होते हैं, सेफालोस्पोरिन, वेनाकोमाइसिन, ये सभी बैक्टीरिया को जो उनकी सेल वॉल होती है उनकी सिंथेसिस अटकवा देती है, जिससे सेल वॉल ना होने के कारण या फिर वो डिस्ट्रॉय होने के कारण आगे बैक्टीरिया जो है अपनी सर्वाइव नहीं कर पाता और उसकी डेथ हो जाती है। तो इस तरह से उसकी एक्शन रहती है, बैक्टीरिसाइडल एक्शन रहती है बैक्टीरिया के ऊपर। और बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है उसका सिंथेसिस हटवा के आगे उसका जो है वो सेल लाइसिस कर देते कि जिससे बैक्टीरिया की जो डेथ हो जाती है, जिसके कारण उनको बैक्टीरियासीडल कहते हैं। तो यहाँ पे आप देखो ये किस तरह से काम करता है। तो जैसे हमने समझा कि जो पेनिसिलिन क्लास का जो ये मेडिकेशन है AMPICILLIN, कि जिसको बीटा लैक्टम एंटीमाइक्रोबियल एजेंट भी कहा जाता है, तो यह क्या करते हैं कि जो पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन होते हैं, कि यहाँ पे आप ये देखो पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन, तो उनके साथ ये बाइंड हो जाते हैं और इनहिबिट करते हैं आगे जाके सेल वॉल के सिंथेसिस के। यहाँ पे ये जो सेल वॉल बन रही है बैक्टीरिया की, तो वो अट अटका देंगे या फिर बनी हुई सेल वॉल का रप्चर करवाएंगे, कि जिससे आप देखो कि ये पेनिसिलिन जो है या फिर AMPICILLIN है वो यहाँ पे बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है उसको डिस्ट्रॉय कर रही है और उसके बाद इस तरह से कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि यहाँ पे देखो सेल वॉल का रप्चर हो चुका है, यहाँ पे ये रप्चर हो चुके हैं, यहाँ पे हुए, तो इस तरह से पूरी सेल वॉल का वो रप्चर कर देते हैं या फिर उसका जो है वो लाइसिस कर देते हैं कि जिससे आगे जाके ये सेल वॉल ना होने के कारण पूरे जो बैक्टीरियल सेल है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है और उसकी हो जाती है डेथ। तो इस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है। आगे समझते हैं AMPICILLIN के डेली DOSE के बारे में। तो एडल्ट के लिए हम उसका डेली DOSE समझे तो वो रहता है ओरली दिया जाता है, समझो कि ये कैप्सूल तो 250 से लेकर 500 मिलीग्राम का ये जो कैप्सूल है हर छः घंटे पे जो है वो जो है पेशेंट ले सकता है। तो यहाँ पे आप अच्छे से समझो कि मिनिमम DOSE जो है वो उसका और मैक्सिमम हम कंपेयर करें तो मिनिमम DOSE से आपको ट्रीटमेंट चालू करनी है तो प्रीफर करें ये 250 मिलीग्राम वाला कैप्सूल। तो एक कैप्सूल दी जाती है 250 मिलीग्राम की, उसके बाद जो सेकंड कैप्सूल आप 250 मिलीग्राम की देते हैं तो उन दोनों के बीच में एटलीस्ट डिफरेंस होना चाहिए सिक्स आवर का, कि सिक्स आवर के टाइम इंटरवल के बाद आप जो है वो दूसरा कैप्सूल दें। उसी तरह से फिर से समझो कि तीसरा कैप्सूल देना है तो उन दोनों के बीच में फिर से सिक्स आवर का डिफरेंस जो है वो होना चाहिए। तो इस तरह से प्रॉपर ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आप जो है वो ये मेडिकेशन के चार DOSE दे सकते हैं कि छः आवर इंटू फोर मतलब कि हो गया आपका ट्वेंटी फोर आवर्स। तो दो सौ पचास मिलीग्राम के जो ये कैप्सूल है वो पर्सन जो है वो दिन में चार बार ले सकता है। और सेकंड जो हम देखें उसके मैक्सिमम DOSE से समझे कि ट्रीटमेंट होती है तो उस वक्त ये जो नीचे जो है वो 500 मिलीग्राम का जो कैप्सूल हर छः घंटे पे जो है वो ले सकते हैं। बट यूजुअली जो है वो दिन में दो कैप्सूल भी आप लेते हैं कि 250 मिलीग्राम का जो कैप्सूल है और ये दिन में आप दो बार या फिर तीन बार लेते हैं तो भी इनफ रहता है, या फिर 500 मिलीग्राम का तीन बार लेते हैं।
तो ये भी DOSE जो है वो इनफ रहता है। तो उसका जो यूजुअल DOSE हम जो देखें कि जो डेली रूटीन DOSE किस तरह से बनता है, रेगुलर DOSE उसका, तो वो रहता है खासकर 0.5 मिलीग्राम 0.5 ग्राम से लेकर 2 ग्राम जितना, मतलब कि 500 मिलीग्राम से लेकर 2 ग्राम जितना जो है वो DOSE जो है वो आप किसी को दे सकते हैं ओरली या फिर इंट्रामस्कुलर या फिर इंट्रावेनस रूट से एवरी सिक्स आवर। और डिपेंड करता है कि पेशेंट के अंदर इन्फेक्शन किस तरह से, अगर काफ़ी सीवियर इन्फेक्शन है तो उस वक्त उसका थोड़ा ज़्यादा DOSE दिया जाता है कि जैसे कि यहाँ पे कि पॉइंट फाइव से लेकर दो ग्राम तक जो है वो आप दे सकते हैं हर छः घंटे पे। चिल्ड्रंस के लिए हम देखें तो बच्चों के लिए उसका DOSE रहता है ट्वेंटी फाइव से लेकर पचास मिलीग्राम पर केजी पर डे की। अगर समझे कि बच्चे का वेट है दस किलोग्राम तो उसके लिए भी DOSE हो जाएगा 250 से लेकर 500 मिलीग्राम पर डे का रहेगा पर ये। तो खासकर वेट के अकॉर्डिंग टू भी ये DOSE जो है वो आपको समझना चाहिए कि 225 से लेकर 50 एम जी पर के जी पर डे ये रहता है चिल्ड्रन DOSE. अब समझते हैं AMPICILLIN CAPSULES के SIDE EFFECTS के बारे में। तो इसके कारण नोजिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया, स्टमक पेन, हेडेक जैसा फील हो सकता है, रैशेज हो सकते हैं स्किन के ऊपर, वजनल ईचिंग या फिर डिस्चार्ज, या फिर जो ब्लैक हेयरी टंग जो हम कहते हैं कि हेयर डेवलप हो जाते हैं आपकी जीभ के ऊपर, वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है, हेयर मतलब कि डेवलप हुए देखने को मिलते हैं, ऐसे साइड इफेक्ट डेवलप होते हैं, जैसे रैशेज हो जाते हैं कई बार स्किन के ऊपर, सर दर्द फील होना, डायरिया हो जाना, नोजिया, वॉमिटिंग, तो ये जो है उसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है। वार्निंग समझे कि WARNINGS क्या रहेगी AMPICILLIN की। तो AMPICILLIN जो है, तो AMPICILLIN जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेशंस के लिस्ट में आएगी या फिर WARNINGS के लिस्ट में आएगी ऐसे कंडीशन जैसे कि अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी है एमोक्सिसिलिन की, AMPICILLIN की या फिर कोई भी पेनिसिलिन की, तो ये मेडिकेशन USE ना करके। अगर आप एमोक्सिसिलिन USE करते हैं तो उससे आपको हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है तो आपको AMPICILLIN भी USE नहीं करनी चाहिए, बिकॉज दोनों जो है वो एमिनो पेनिसिलिन क्लास के ही एंटीबायोटिक ड्रग है। तो अगर आपको एमोक्सिसिलिन से हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है तो उसके अल्टरनेटिव ऑप्शन में AMPICILLIN भी USE नहीं करनी चाहिए, बिकॉज दोनों जो है वो सेम कैटेगरी के मेडिकेशन है। अगर आपको लीवर प्रॉब्लम है या फिर लीवर साइरोसिस जैसी कंडीशन है या फिर लीवर फेलियर है तो भी USE ना करें। अगर आपका बाइल फ्लो के अंदर ब्लॉकेज है कि जो नॉर्मल बाइल फ्लो होता है बट उसमें ब्लॉकेज है तो भी आप उसको USE ना करें। सीवियर रीनल इम्पेयरमेंट मतलब कि आपके जो किडनीज वगैरह जो है वो ख़राब है, किडनी डैमेज वाले पेशेंट है आप, तो भी AMPICILLIN को USE ना करें। और एलर्जी है आपको पेनिसिलिन्स की, कि आपको पेनिसिलिन या फिर जो पेनिसिलिन क्लास के जितने भी अलग अलग एंटीबायोटिक है, बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स है, उनकी आपको एलर्जी है, हाइपर सेंसिटिविटी है, तो भी ये मेडिकेशन को USE ना करें।
तो स्पेशली हम कैटेगरी की बात करें प्रेगनेंसी के अंदर हम देखें तो ये मेडिकेशन जो है वो सेफ़ कही जाती है प्रेगनेंसी के अंदर, सेफ़ है यूज़ करना प्रेगनेंसी के दौरान। बट ख़ास ध्यान ये रखें कि उसको प्रेगनेंसी कैटेगरी बी में रखा गया है AMPICILLIN के में जो मेडिकेशन है उसको, और स्पेशली तो जो कैटेगरी बी के अंदर होती है एफडीए के अकॉर्डिंग टू, तो ये मेडिकेशन सेफ़ कही जाती है। तो जो AMPICILLIN का जो हमारा ये कैप्सूल है तो उसको भी कैटेगरी बी दी गई है एफडीए के द्वारा। तो उसका मतलब यह है कि ये कंसिडर किया जाता है सेफ़ कि अगर आप जब प्रेगनेंसी के दौरान जब इस टाइप के बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं तो उस वक्त AMPICILLIN के जो है वो कैप्सूल जो है वो यूज़ किया जाता है, पर वो भी proper under the medical supervision, proper आपके गायनेकोलॉजिस्ट के एडवाइस के अकॉर्डिंग टू ही इसको यूज़ करनी चाहिए कि अगर आपको कोई प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस है तो एक बार जो है वो आपके गायनेकोलॉजिस्ट के एडवाइस के बाद ही AMPICILLIN के जो कैप्सूल जो है वो यूज़ करने चाहिए, बिकॉज ये एक एंटीबायोटिक है, भले वो कैटेगरी बी में है बट कुछ लोगों को वो सूट हो जाती है, कुछ लोगों को सूट नहीं होती। तो खासकर एक बार जो है वो आपके गायनोकोलॉजिस्ट के रेफरेंस के बाद ही इसको यूज़ करनी चाहिए। तो मेडिसिन रिलेटेड कोर्स के लिए ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS के, वहाँ पे सीखिए अलग अलग मेडिकेशंस के बेसिक यूज़, उनके dose, side effect, warning and contraindications. तो दवाइयों की जानकारी आपको पूरी मिलेगी, वो भी सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और सीखे अलग अलग मेडिसिन्स के बारे में। तो उनके पीडीएफ एक्सेस करें, पीपीटीज एक्सेस करें और मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर्स के वीडियो अफोर्डेबल प्राइस में। तो डाउनलोड करें PHARMAROCKS Android application Google Play Store पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, या फिर 9016312020 नंबर पे जो है वो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। कि कोई भी क्वेरी है आपको कोर्स के जानकारी रिलेटेड तो तुरंत हमें व्हाट्सएप करें। 9016312020 व्हाट्सअप हमारा HELPLINE नंबर है। तो एक्सेस कर सकते हैं TEST SERIES को, VIDEO LECTURE and PDF files को। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS, Android user Android app download करेंगे गूगल प्ले स्टोर पर से, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.